नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आजकल जो है ना, स्वस्थ रहना बहुत मुश्किल काम हो गया है। बार बार बीमारियां कहीं ना कहीं से किसी ना किसी कोने से निकलकर शरीर पर अटैक करती ही रहती हैं। तो अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्द हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत अमेजिंग सी चीज़ें, बहुत सारी ऐसी नई चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगी। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसे सभी के साथ शेयर ज़रूर करें। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक ऐसे पौधे के बारे में जानकारी जिसके इस्तेमाल से आप बहुत सारी बीमारियों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। ये पौधा बहुत आसानी से आपको सड़क के किनारे खड़ा हुआ मिल जाएगा, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत कम लोग जानते हैं। चलिए आज आपको बताते हैं कि इसके कौन-कौन से फ़ायदे हैं और कौन सा है ये पौधा। सामने आप जो ये पौधा देख रहे हैं ये बहुत ही कमाल का है। आप देख सकते हैं इसकी पत्तियां भी कितनी सुंदर हैं, इसके फूल भी बहुत ही खूबसूरत से होते हैं। आज हम बात कर रहे हैं सेमल के पौधे के बारे में। इसका जो पेड़ है वो काफ़ी ऊंचा और लंबा होता है और कई बार जो है आपने देखा होगा इसके ऊपर एक फल भी आता है जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत कम लोग उसे जानते हैं लेकिन वो बहुत कमाल का होता है। हमारे यहाँ इसे सिंबल बोला जाता है और वैसे इसको आयुर्वेदिक की लैंग्वेज में सेमल बोला जाता है। आपके यहाँ क्या कहते हैं या किसी और नाम से अगर इसको जानते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। छोटे-छोटे से कांटे कांटे से फील होते हैं आपको इसके तने पर देखने के लिए मिलते हैं। एंड इसके जो पत्तियां होती हैं आप देख रहे हैं बहुत सारी पत्तियां एक साथ जुड़ी हुई रहती हैं, थोड़ी चक्र फूल के जैसी इसकी पत्तियां होती हैं, देखने में बहुत अच्छी लगती हैं। साथ ही इसका जो फूल होता है वो भी बहुत ही कमाल का होता है, बहुत सुंदर होता है। तो सामने मैं आपको इसका पौधा बहुत आसानी से दिखा रही हूँ, आप पहचान कर सकते हैं जिससे कि आप इसके फ़ायदे ले सकें। अगर हम बात करें इसके वैज्ञानिक नाम की तो इसके वैज्ञानिक नाम को बोम्बैक्स सेइबा बोला जाता है। वैसे इसको कई जगह पर cotton tree, red silk cotton tree भी बोला जाता है। तो अगर आपके यहाँ किसी और नाम से जानते हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि सबको इसकी पहचान हो सके। इसकी ऊंचाई लगभग 30 मीटर तक हो जाती है। इसकी पत्तियाँ 6 से 7 के समूह में होती हैं, आप सामने देख सकते हैं। कुछ कुछ आप देखेंगे ध्यान से तो आम की पत्तियों के जैसी ही देखने में लगती हैं और ये हमारे शरीर को काफ़ी सारे फ़ायदे देता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस किस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये देता है त्वचा के लिए, हमारी स्किन के लिए। अगर आप फाइन लाइन से परेशान हैं, झुर्रियाँ और झाइयों से परेशान हैं या चेहरे पर मुहासे बहुत निकलते हैं तो ऐसे में इसकी पत्तियाँ आपको बहुत फ़ायदा करती हैं। इसकी पत्तियों में भरपूर मात्रा में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि त्वचा को एजिंग से बचाने का काम करते हैं, यानी कि इसमें पाए जाते हैं एंटी एजिंग तत्व। इसमें पाया जाता है फेनोलिक कंपाउंड जो कि हमारे शरीर को ठंडक देने, स्किन को सुधारने, स्किन की ड्राइनेस को कम करने, फाइन लाइंस को कम करने का काम करता है।
इसमें एंटी माइक्रोबियल तत्व भी पाए जाते हैं, ये एंटी कैंसर भी होती हैं, एंटी एच आई वी भी होती हैं, एंटीऑक्सीडेंट भी होती हैं और ये जो है एंटी इन्फ्लामेटरी भी होती हैं। तो ये आपके शरीर को गज़ब के फ़ायदे देती हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी त्वचा में कसावट आती है, क्योंकि इसमें एस्ट्रिजेंट कंपाउंड पाया जाता है जो स्किन की जितनी भी झुर्रियाँ झाइयाँ हैं उनको कम करके और जो लटकती हुई स्किन है उसको कम करने में आपको काफ़ी मदद करता है। तो इसको कैसे यूज़ करना है, इसकी जो गीली पत्तियाँ होती हैं उनको आपने जो है कूट छेद करके उसका या तो पेस्ट बना लीजिए या इससे रस निकाल लीजिए। कॉटन की मदद से अपने चेहरे पर 15 से 20 मिनट के लिए लगा कर रखिए, उसके बाद सादे पानी से धुल दीजिए। रोज़ाना अगर दो हफ्ते तक आप ऐसा करते हैं तो आपके चेहरे पर आपको बहुत अच्छा ग्लो देखने के लिए मिलता है। इसको आप चाहें तो सूखी पत्तियां भी इसके इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर छाया में सुखाई हुई इसकी सूखी पत्तियां ली हैं जो कि बहुत काम आती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आपके शरीर में कहीं पर भी ऐसा कोई इन्फेक्शन हो गया है जो ठीक नहीं हो रहा है तो उसके लिए आप इसकी गीली पत्तियों का पेस्ट बना करके वहाँ पर लगाते हैं तो वो इन्फेक्शन बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। अगर आपके शरीर में कहीं पर भी ऐसी पोषक तत्वों की कमी हो गई है, जैसे कि घुटनों में दर्द है, सूजन की दिक्कत है या फिर जोड़ों में दर्द की दिक्कत है, यानी कि विटामिन डी की कमी अगर आपके शरीर के अंदर हो गई है या आयरन की कमी है, तो उसके लिए आप इसका सूखा पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है वो भी मैं बताऊँगी वीडियो में आगे। शरीर से सूजन को कम करने का काम करता है, हाई ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है और इसी के साथ आपके शुगर को नियंत्रित करने के लिए भी इसकी पत्तियां बेहद फ़ायदेमंद होती हैं। अगर आप मूत्र रोग से परेशान हैं, जैसे कि किसी किसी को ना रुक रुक कर आता है या बार बार जाना पड़ता है या जलन होती है, तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स होती हैं बेसिकली किडनी से रिलेटेड होती हैं। तो किडनी में अगर किसी तरह का प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने के लिए पत्तियाँ काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। इसी के साथ आप चाहें तो इसकी छाल का काढ़ा बनाकर भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी आपको बहुत फ़ायदे देता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर को और भी बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि लिकोरिया से जो महिलाएं परेशान रहती हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये। इसकी पत्तियों का इस्तेमाल किया जाए या इसकी छाल का काढ़ा बना करके लिया जाए या फिर इसके फूल का सेवन किया जाए तो फिर आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। यानी कि आप चाहें तो तीनों को एक साथ भी यूज़ कर सकते हैं या तीनों को अलग-अलग भी यूज़ करके आप इसके फ़ायदे ले सकते हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद तो इसका होता है जो इसका फल होता है वो वो तो कमर दर्द के लिए रामबाण औषधि की तरह काम करता है, चाहे साइटिका की दिक्कत हो या फिर कमर में सूजन की दिक्कत हो या फिर आपको स्लिप डिस्क का प्रॉब्लम हो, हर तरह से आपको फ़ायदा करता है। वो अभी नहीं आता है, गर्मियों के मौसम में आता है वैसे, लेकिन उसका समय निकल चुका है। मैं अगली बार कोशिश करूँगी कि गर्मियों के सीज़न में आपको इसका फल भी दिखा सकूँ, जो कि बहुत बेनिफिशियल होता है। तो अब हम बात कर रहे हैं इसकी पत्तियों के बारे में। तो पत्तियों को यहाँ पर मैं डंठल से अलग कर रही हूँ और इस तरीके से आप जो है इसको पत्तों को इकट्ठा कर लें एक इमामदस्ते में और इनको कूट कर इसका पाउडर बनाएंगे हम।
इसकी पत्तियों का इस्तेमाल बहुत पुराने समय से खून को साफ़ करने के लिए किया जाता है। तो अगर आपको स्किन से रिलेटेड कोई परेशानी हो रही है या फिर आपको एक्जिमा का प्रॉब्लम है, जो कि बेसिकली खून ख़राब होने की समस्याएं होती हैं, तो खून को साफ़ करने के लिए भी इसकी पत्तियों का इस्तेमाल बहुत लंबे समय से किया जाता है। ये ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम करता है अगर आप इसको सही तरीके से लेते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से कूट लिया है। अब हम इसे छान करके इसका पाउडर निकाल लेंगे। आपको बता दें कि कितनी मात्रा में आप इसे यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से। तो आप इसके चूर्ण को रात को ले सकते हैं सोने से पहले दूध के साथ या तो या फिर पानी के साथ एक चौथाई चम्मच आप इसको ले सकते हैं। और सेमल की पत्तियों का अगर जूस लेना चाहते हैं तो आप इसे सुबह खाली पेट ले सकते हैं। इसके काढ़े को सर्दी खांसी जुकाम या बुखार के लिए लेना चाहते हैं तो फिर आप उसको जो है दिन में किसी भी समय ले सकते हैं आसानी से। अब आपको बताते हैं इसकी मात्रा कितनी होनी चाहिए। तो सेमल का जो तना या छाल होती है या फिर इसकी जड़, उसको पाँच से दस ग्राम की मात्रा में एक बार में लिया जा सकता है। फल जो होता है उसे एक से तीन ग्राम की मात्रा में खाया जा सकता है। इसके फूल को दस से बीस ग्राम की मात्रा में लिया जा सकता है और इसका जो गोंद होता है उसे एक से दो ग्राम की मात्रा में लिया जा सकता है। इसका जो पाउडर होता है उसको आप जो चार से पाँच ग्राम की मात्रा में ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे कूट लिया है, अच्छे से छान लेंगे, इसका बढ़िया पाउडर बन करके तैयार हो जाता है। ये आपको बहुत सारे फ़ायदे देता है। अगर आपको ब्लड साफ़ करना है, उसके लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे एक हफ्ते तक ले सकते हैं दूध के साथ रात को, या फिर पानी के साथ भी लिया जा सकता है। आप इसकी पत्तियों का भी रस निकाल करके सुबह एक हफ्ते तक ले सकते हैं, आपको फ़ायदा मिलेगा। या फिर आप चाहें तो इसकी जो तना होता है या इसकी जो जड़ होती है, जड़ निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, इसके तने का ही अगर आप काढ़ा बना करके लेते हैं तो उससे भी आपको बहुत फ़ायदे मिलते हैं। तो आप इसके फ़ायदे ले सकते हैं, आपको जिस तरीके से भी सूट करता है उस तरीके से यूज़ कर सकते हैं आप इसको। बट ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है तो इसका फ़ायदे ज़रूर लीजिएगा। सबसे अच्छा काम करता है ये कमर दर्द, साइटिका के लिए भी बहुत आराम देता है। मांसपेशियों की जकड़न की दिक्कत है तो उसमें आपको बहुत आराम मिलता है। इसका पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसके फल और फूल का इस्तेमाल भी किया जाता है साइटिका के पेन के लिए। बहुत कमाल की औषधि बनती है उससे, वो भी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए मैंने अच्छे से छान लिया है, इसका पाउडर बन करके तैयार हो गया है। आप इसे बहुत आसानी से दो हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना होता और ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना होता, पाँच से छः ग्राम की मात्रा तक ही लिया जा सकता है। तो वीडियो अगर आपको अपने काम का लगा है, अच्छा लगा है तो सभी के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि इससे हमें मोटिवेशन मिले और अच्छा काम करने के। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy.